आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एक बहुत tasty light snacks recipe, cheese garlic bread, जो खाने में टेस्टी तो होती ही है, लेकिन बनाना भी बहुत आसान है। और ये बच्चों को इतनी पसंद आती है कि अगर आप उन्हें एक बार बनाकर खिलाओगे तो बच्चे हमेशा आपसे इसे बनाने की डिमांड करेंगे। अक्सर लोग Domino's का चीज garlic bread अफोर्ड नहीं कर पाते, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ये आसान तरीके की रेसिपी लाई हूँ, जो घर पर बिना ओवन के किस तरह बनाएं और Domino's का मजा घर पर ही ले पाएं। तो चलिए देखते हैं हमें चीज garlic bread बनाने के लिए किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं जरीन। मैं आज आपके साथ एक बेहतरीन रेसिपी के साथ हाजिर हूँ। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे और वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे आने वाली हर video की जानकारी आपको मिलती रहे और मेरे video को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
इसे बनाने के लिए हमें दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ी सी कोतंबीर, तीन से चार लहसुन की कलियां, एक चीज क्यूब, Butter और ब्रेड। तो चलिए शुरू करते हैं super tasty cheese garlic bread बनाना। इसकी फिलिंग बनाने के लिए एक छोटी कटोरी लेंगे। अब मैं मिर्च को बारीक बारीक काट कर लूंगी। मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हो। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हो। अब कोतमीर भी मिर्च की तरह बारीक बारीक काट लेंगे। मैंने एक टेबलस्पून के करीब कोतमीर लिया है, आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं। और लहसुन को भी इसी तरह बारीक बारीक काट लेंगे। आप चाहो तो लहसुन को ग्रेट करके भी ले सकते हो। काफी लोग लहसुन को Butter में फ्राई करके लेते हैं, लेकिन आप इस तरह बिना फ्राई किए भी ले सकते हो। टेस्ट में कोई कमी नहीं होगी और इससे आपका टाइम भी बचेगा। अब इसमें एक टेबलस्पून Butter डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को बनाकर आप दो दिन फ्रिज में रख सकते हो। जब भी बनाने का मन करे तो इसे 10 से 15 मिनट पहले फ्रिज में से निकाल लें। आप इसे अपने बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हो। इस मिक्सचर को रात में बनाकर रख लें, इससे आपका टाइम भी बचेगा और टिफिन में चीज garlic bread देखकर आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे। अब हम Bread Slice लेंगे और इसे Bread Slice पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। मैंने ये मिक्सचर तीन स्लाइस ब्रेड के लिए बनाया है। आपको ज्यादा Bread Slice के लिए बनाना हो तो आप इसकी क्वांटिटी डबल या ट्रिपल कर सकते हो। हमारे यहाँ लाइट का बहुत प्रॉब्लम है, बार बार जाती रहती है, इसलिए video की क्वालिटी में जो कमी है उसे जज ना करें प्लीज।
अब मैं इसमें चीज़ ग्रेट करूँगी। मैंने अमूल का चीज़ क्यूब ली हूँ। आप इसमें मोज़रेला चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। चीज़ को सारे ब्रेड पर अच्छे से ग्रेट करना है। आप चीज़ ज़्यादा खाते हो तो दो क्यूब भी ग्रेट कर सकते हो। अगर आपके घर अचानक मेहमान आ जाए और आपके पास चीज़, Butter, ब्रेड अवेलेबल हो तो आप इसे पाँच मिनट में बनाकर अपने मेहमानों को खिलाकर खुश कर सकते हो। अब गैस चालू करके एक पैन रख देंगे। आपके पास तवा या पैन जो भी अवेलेबल हो ले सकते हो। गैस की फ्लेम को स्लो ही रखें ताकि Butter जले ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब पैन में Butter डालेंगे। Butter मेल्ट हो जाए तो उसे सारे पैन पर अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और उस पर ये चीज़ से लोडेड सारे ब्रेड रख देंगे और इसे कवर करके दो मिनट तक यह चीज़ मेल्ट होने तक पकाएँगे। अब दो मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं चीज़ मेल्ट हुआ है या नहीं। आप देख सकते हैं चीज़ मेल्ट हो चुका है। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। हमारा Cheese garlic bread तैयार हो चुका है। इसे और भी टेम्पटिंग बनाने के लिए इस पर थोड़ा पिज़्ज़ा seasoning oregano स्प्रिंकल करेंगे, जिससे Domino's वाला टेस्ट आए। आपके पास ना हो तो स्किप कर सकते हो। अब इस पर थोड़ा Chilli Flakes स्प्रिंकल कर दूँगी। आप देख सकते हो हमारा Cheese garlic bread अब Domino's जैसे Cheese garlic bread की तरह लग रहा है और यकीन मानिए ये उतना ही टेस्टी है। आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।